Hey guys, welcome back with YouTube channel. आप देख रहे हैं fun with adi और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप कैसे मोबाइल की पुरानी बैटरीज से एक 12 वोल्ट की बेहतरीन बैटरी बना सकते हैं, जिसे आप 12 वोल्ट के अडेप्टर से इजीली चार्ज भी कर सकते हैं। वोल्ट टेस्टिंग करेंगे लास्ट में। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
गाइस, सबसे पहले हमको ज़रूरत है एक मोबाइल बैटरीज़ की। मोबाइल बैटरीज़ को लेके इनको हमको अनरैप कर देना है।
इनका
ऊपर का जो रैपर है वो हटा देना है और इनकी ऊपर की जो प्लेट है उसको भी आसानी से हमको हटा देना है। अब यहाँ पर ध्यान देंगे कि क्या प्लस पॉइंट है और क्या है माइनस पॉइंट, दोनों को कंसिडर करेंगे। ये छोटे पॉइंट जो होते हैं ये माइनस के हैं और जो बड़े पॉइंट ये प्लस के। बैटरीज़ का कलेक्शन लेने के बाद हमको वही ध्यान देना है, नीचे वाले जो पॉइंट हैं वो माइनस के और ऊपर वाले जो पॉइंट हैं वो प्लस के। अब इनको सीरीज़ में कन्वर्ट कर लेना है, यानी कि एक प्लस एक माइनस और एक माइनस एक प्लस, आप जैसा कि वीडियो में देख भी पा रहे हैं। अब बारी है बैटरीज़ को वाइंड अप करने की, तो किसी भी टेपिंग के थ्रू या फेविकॉल के थ्रू आप बैटरीज़ को वाइंड कर सकते हैं और एक साथ इनको अच्छे से जोड़ सकते हैं, जैसा कि आप वीडियो में भी देख पा रहे हैं कितने अच्छे से ये एक दूसरे से कनेक्ट हो गई हैं। दोस्तों, अब बढ़ते हैं सीरीज़ कनेक्शन की ओर। जैसा कि आप वीडियोस में देख पा रहे हैं कितनी बेहतरीन तरीके से हमने सीरीज़ का कनेक्शन किया है। प्लस और माइनस, माइनस और प्लस को कितनी अच्छी तरीके से कनेक्ट किया है। मेरे विचार में बैटरीज ऐसी खुली हुई तो अच्छी नहीं लगेंगी, तो आइए बनाते हैं बैटरीज का एक शानदार कवर। इस कवर को बनाने के लिए आप लेंगे एक पीवीसी पाइप जो बिल्कुल बैटरीज के आकार का होगा और उसको डायगोनल शेप देने के लिए आप उसको बैटरीज के अकॉर्डिंग कन्वर्ट करेंगे। इसको शेप देने के लिए आप हॉट गन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, नहीं तो आप घर पर गैस चूल्हे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और देखिए कितनी अच्छी शेप में इसको हमने तैयार किया है। ये हो गया है बिल्कुल तैयार, जैसा कि आप वीडियोस में देख भी पा रहे हैं। ये रहा हमारा कवर और ये रही हमारी बैटरीज का कलेक्शन। क्या बात है, बिल्कुल ही फिक्स आ गया है। अपने छोटे से कवर में बैटरियां बिल्कुल तैयार हैं। यहाँ तक का काम हुआ ख़त्म, अब बढ़ते हैं आगे।
तो दोस्तों, अब हमको लेना है एक इलेक्ट्रिक स्विच और उस स्विच के सॉकेट को हमको निकाल लेना है। आप जैसा कि वीडियो में देख पा रहे हैं, कोई भी ख़राब स्विच आपके घर में हो या कैसा भी, उसके सॉकेट को आसानी से उस स्विच से रिमूव कर लीजिएगा और उसका जो बोल्ट है, बाहर का छोटा सा बोल्ट जो होता है, उसको खोल लीजिएगा। ये सॉकेट है। अब हमको ऐसे ही दो सॉकेट कहीं से निकाल के और उनके जो दो छोटे छोटे बोल्ट्स होते हैं उनको अलग कर लेना है और दो बड़े बोल्ट उनको अलग सेपरेट करके रखना है। अब जैसा कि आप वीडियो में बहुत ध्यान से देखिएगा, ये जो छोटे बोल्ट्स हैं इनको ऊपर की तरफ हमको लगा देना है, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं, और जो बड़े बोल्ट्स हैं इनको नीचे की तरफ हमको इलेक्ट्रिक सॉकेट में लगा देना है। ये बन गया हमारा पेयर, आपको वीडियो में क्लियरली दिख भी रहा होगा। तो दोस्तों, अब हैंड ग्राइंडर की मदद से बैटरी विद कवर में हमको दो होल करने हैं अच्छे से, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं। दो होल यहाँ पे हम कर लेंगे अपने इलेक्ट्रिक सॉकेट को यहाँ पर इंसर्ट करने के लिए। अब दोस्तों, यहाँ पर बहुत ध्यान देने वाली चीज़ है, हमको दोनों वायर के एक एक एंड से बड़े वाले जो बोल्ट हमने लिए थे वो कनेक्ट करने हैं। पहले रेड वाले से करना है और फिर ब्लू वाले से, या कोई भी आप पहले ब्लू से या रेड से कर सकते हैं। दो जो बड़े बोल्ट्स हमने सॉकेट में इंसर्ट करने के लिए लिए थे उनमें कनेक्ट करके वो बोल्ट बैटरी के कवर के अंदर से निकालकर हमको जो दो होल किए थे उसमें हमको आसानी से लगा देने हैं। दोनों बोल्ट्स को होल पास में इंसर्ट करने के बाद जो हमने सॉकेट लिया था, इलेक्ट्रिक स्विच से निकाला गया सॉकेट, उन सॉकेट को कनेक्ट करना है बोल्ट्स के साथ। पहले हमने एक बोल्ट के साथ कनेक्ट कर दिया है और फिर दूसरे बोल्ट के साथ हमने वो जो सॉकेट है वो कनेक्ट कर देना है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। तो दोस्तों अब हमको बैटरी को प्रॉपर वाइंड अप करने के लिए जो बैटरी का कवर लिया था डायगोनल शेप वाला, उसी के अकॉर्डिंग एक चकोर शेप का एक पीस काट लेना है जो हमारी बैटरी के कवर के बिल्कुल अकॉर्डिंग हो। इतना ही चकोर जितना डायगोनल शेप की हमारी बैटरी का कवर था, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। और ये इतना बेहतरीन तरीके से फिक्स होना चाहिए ताकि उसमें बिल्कुल अटैच हो जाए। आप देख पा रहे हैं। अब इसमें कर लेते हैं एक होल। ये भी बताऊंगा किस लिए हो रहा है ये होल। तो इसमें आप करेंगे एक होल ताकि हमारा चार्जिंग सॉकेट यानी कि जो फीमेल सॉकेट है वो इसमें इंसर्ट हो जाए और हमारी बैटरी भाई चार्ज भी तो करनी ज़रूरी है। अब बारी है दोस्तों इसको अच्छा सा पेंट करने की, ताकि इसकी जो शेप और साइज़ और दिखने में एकदम बिंदास लगे। तो इसको हम एक पेंट की मदद से पेंट कर देंगे, जैसा कि आप देख पा रहे हैं वीडियो में। बहुत क्वालिटी का बहुत जानदार पेंट है ये। अब चार्जिंग सॉकेट जो हमने लिया था फीमेल सॉकेट, उसको इसमें कनेक्ट कर देना है अच्छे से। क्या बात है, ये भी हो गया एकदम बिंदास तरीके से। अब दोस्तों यहाँ पर ध्यान देने वाली एक चीज़ और है, जो हमने वायरिंग छोड़ रखी थी अभी एक एंड से एक एंड तक की, एक एंड से कनेक्ट की थी हमारे ऊपर वाले सॉकेट से, और जो दूसरी बची हुई वायरिंग है वो करेंगे फीमेल सॉकेट से कनेक्ट। तो दोस्तों वायरिंग हो चुकी है ऑलमोस्ट कंप्लीट। अब बारी है फीमेल सॉकेट की प्लेट को बैटरी के कवर से कनेक्ट करने की, ताकि हमारी बैटरी लगे देखने में एकदम बिंदास। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, क्या बात है, कितनी कमाल की लग रही है ये।
तो दोस्तों हमारी बैटरी बनकर बिल्कुल तैयार हो चुकी है। तो दोस्तों इसके वोल्टेज मैं आपको चेक करके बता देता हूं। जैसा कि आप मल्टीमीटर की स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये 10 वोल्ट शो कर रही है, यानी कि हमारी बैटरी थोड़ी सी डाउन है, जिसे हम चार्ज करेंगे एक चार्जर की हेल्प से। ये जो आप देख पा रहे हैं एक बहुत ही स्पेशल चार्जर है। इसमें आपको एक इंडिकेटर भी मिल जाता है। जैसे ये प्लग इन करेंगे तो लाइट ग्रीन हो गई, इसका मतलब है कि बैटरी चार्जर से कनेक्ट हो चुकी है। और यदि लाइट दोबारा ग्रीन हो जाए तो आप समझ जाइएगा कि आपकी बैटरी फुल चार्ज हो चुकी है। तो अभी बैटरी को थोड़ी देर चार्ज होने देते हैं। तो दोस्तों बैटरी हो चुकी है फुल चार्ज। अभी हमने टेस्टिंग के लिए एक फ़ैन लिया है जो 775 डीसी मोटर का है, जो बहुत ज़्यादा एम्पियर लेता है चलने पर और काफ़ी ज़्यादा हाई आरपीएम पर वर्क करता है।
तो दोस्तों, आपको मोटर की स्पीड ही बता रही होगी कि कितने अच्छे एम्पियर ये ले रहा है और कितने हाई आरपीएम पे ये वर्क कर रहा है। इसका मतलब है कि बैटरी बहुत अच्छे से रन कर रही है। चार्जिंग आपके सामने ही टेस्ट करके हमने दिखा दी गई है और फेक वीडियो का तो इस चैनल पर कोई मतलब ही नहीं है। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। तो लाइक कीजिएगा और चैनल को कीजिएगा सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में।